Hello, my all lovely students, welcome you all in vocab session. मेरे प्यारे बच्चों, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और पढ़ाई भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे, ठीक है। आज के वोकैब सेशन में देखते हैं, आज का जो वोकैब सेशन है इसमें कंप्यूटर से आपके computer subject से मैंने वर्ड्स लिया है। ये जो भी वर्ड है आपके कंप्यूटर के चैप्टर में यूज़ हुआ है, ठीक है। आइए जानते हैं। पहला वर्ड है इंस्ट्रक्शन। इंस्ट्रक्शन का मतलब क्या होता है? निर्देश। कंप्यूटर के फॉर्म में इंस्ट्रक्शन का मतलब क्या होता है? निर्देश, यानी कमांड देना। कंप्यूटर को हम कोई कमांड देते हैं, कंप्यूटर उसके अकॉर्डिंग वर्क करता है। कंप्यूटर के स्टेटमेंट में अगर आप चैप्टर पढ़ रहे हैं, अगर उसमें इंस्ट्रक्शन वर्ड यूज़ है, इसका मतलब कमांड देना होगा, ठीक है। कंप्यूटर का जो प्रोग्राम होता है, जो कंप्यूटर का जो सॉफ्टवेयर होता है, उसमें वो क्या होता है? वो इंस्ट्रक्शन का एक सेट होता है, एक समूह होता है, उसमें ढेर सारा कमांड होता है जिसके अकॉर्डिंग कंप्यूटर वर्क करता है, ठीक है। दूसरा वर्ड है इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन का मतलब होता है जानकारी या नॉलेज, ठीक है। इंफॉर्मेशन का ऐसे तो हम ले लेते हैं कोई भी इंफॉर्मेशन देना, कंप्यूटर के फॉर्म में अगर देखा जाए इंफॉर्मेशन तो हम कंप्यूटर से जो इनपुट प्राप्त करते हैं, अगर हम कंप्यूटर को कोई इन कोई इनपुट कोई इनपुट देते हैं, सॉरी थोड़ा सा डिसबैलेंस हो गया, कंप्यूटर में अगर हम कोई इनपुट देते हैं तो वो क्या हो गया, आपका इंस्ट्रक्शन हो गया। और जब आउटपुट हमें मिलता है, अगर हमने कोई भी वर्ड सर्च किया कंप्यूटर में, जो स्क्रीन पे शो होता है, जो रिजल्ट हमें मिलता है मीनिंगफुल, वो होता है इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो इंस्ट्रक्शन और इंफॉर्मेशन में आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज मत होना। इंस्ट्रक्शन आप लोग जब इनपुट देते हो कंप्यूटर को, कुछ टाइप करते हो, कुछ सर्च करते हो, वो आपका इंस्ट्रक्शन होता है। और जब वो रिजल्ट शो करता है डिस्प्ले पे, जब हमें जान जो जानकारी हमें चाहिए होती है वो मिलती है, दिखाई देती है, वो होती है आपकी इन्फॉर्मेशन, ठीक है। अब आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे इंस्ट्रक्शन और इन्फॉर्मेशन में। आगे देखते हैं, आपका थर्ड है कंप्यूटर। कंप्यूटर का hindi meaning क्या होता है? संगणक, ठीक है। आपका फोर वर्ड है इंटरचेंजेबल, अंतर परिवर्तन, एक्सचेंजेबल। जैसे डाटा कंप्यूटर के इंटरचेंजेबल मतलब आपस में एक्सचेंज होना, ठीक है, एक चेंज हो सकता है डाटा और इन्फॉर्मेशन। अगर कंप्यूटर के फॉर्म में अगर उसमें स्टेटमेंट में आपका इंटरचेंजेबल यूज़ है तो वहाँ पे क्या होता है, जैसे डाटा और इन्फॉर्मेशन ये सिनोनिम्स लग रहा है, सेम ही है दोनों, लेकिन ये आपस में चेंज हो सकता है, आपस में चेंज होता रहता है, इंटरचेंजेबल है ये, ठीक है, डाटा और इन्फॉर्मेशन। अब नेक्स्ट वर्ड है आपका डिस्टिंग्विशेबल। इसका मतलब होता है वर्गों में विभाजनीय। वर्गों में विभाजनीय का मतलब क्या होता है? दो समूह में बांट, दो पार्ट में डिवाइड करना, ठीक है। ये वर्ड वही यूज़ होगा जहाँ पे दो दो चीज़ें, दो वस्तुएं, दो डेटा, दो कोई भी वर्ड हो, वहाँ पे ये यूज़ होगा, ठीक है। कंप्यूटर में क्यों यूज़ होता है डेटा और इन्फॉर्मेशन? देखिए, देखने में क्या लगता है, ये सिनोनिम्स लगता है, इसका वर्क भी लगभग, दोनों का मतलब भी लगभग सेम ही समझ में आता है, ठीक है। लेकिन नहीं, कंप्यूटर में ये सेम नहीं है, ये इसको डिवाइड किया जा सकता है, ठीक है।
तो इन सारे वर्ड्स को आप इस वीडियो के एक से दो बार अगर आप देखोगे ध्यान से तो आपको ये समझ में आएगा, आपको बुक रीडिंग में बहुत हेल्प मिलेगा। ये जो वर्ड्स है ये मैं डेली का कॉमन यूज़ का वर्ड नहीं बता रही हूँ आपको, आपके चैप्टर से ये वर्ड्स मैं ले रही हूँ डेली, ठीक है। आपके साइंस और कंप्यूटर, ये जो वोकैब का सेशन मैं चला रही हूँ आपके साइंस और कंप्यूटर से है, ठीक है। तो डेली आपको दो से तीन बार वीडियोस को रिपीट करना है, आपको सब समझ में आ जाएगा, आपको बुक रीडिंग अच्छे से आ जाएगी, आपको meaning समझना आ जाएगा, ठीक है। और आप लोग अपना ध्यान रखिए, साफ़ सफाई पे ध्यान रखिए, पढ़ाई अच्छे से करिए, ठीक है। घर से बाहर ज़्यादा नहीं निकलेंगे आप लोग, okay. Thank you so much for listening me. Be happy, stay healthy, stay safe, have a beautiful life. Bye bye.